कुरुशेत्र में धोंगी बावो के कान सामने आ रहे हैं अभी तो बाबा रजेश केंडी का मामलाथ खंडा नहीं हुआ था कि एक और भगवादारी बाबा प्रवीन दास की कर्टूत सामने आई है आपको बता दे कि भगवाधारी धूंगी प्रवीन दास बाबा लोग सबाचुनाव से फीक पहले कुरुशेत्र में प्रकट हुए थे और अपने आपको भाश्वा की टिकेट का दावेदार बता रहे थे गाउं शहर में जाकर लोगों की समस्या भी सुननी शुरू कर दी थी टिकेट ने मिलने पर बाबा ने अंचन तक शुरू कर दिया था जब भगवाधारी प्रवीन दास की असली कर्तूत सामने आने लगी तो कुरुशेत्र से बाबा छुप छुप कर रहने लगा जब कुरुशेत्र सेक्टर 3 की बीना ने जब बाबा का खुलासा करना शुरू किया तो बाबा बीना को धमक्या देने लगा तो बीना कुमारी ने भगवाधारी बाबा प्रवीन की शिकायत S.P. को दे दी वीना के अनुसार बाबा ने उसको आयुर्वेदिक दवाई की फैक्टरी लगाने का एव्ज में 4 लाक रुपए लिये थे लेकिन ना तो दवाओं की फैक्टरी लगी और ना ही पैसे वापिस दिये उपर से बाबा वीना को मारने की धमक्याबी देने लगा इसे तंग आकर वीना ने बाबा की शिकायत पुलिस को दी लेकिन बीच में कुछ लोगों ने समझोता करवा दिया समझोते में बाबा ने वीना को 4 लाक रुपए का चेक दिया था और 4 लाक की एव्ज में एक मकान का वयाना भी करवाया था जो की यह मकान उसकी पतनी के नाम था लेकिन भगवाधारी प्रवीन दास बाबा समझोते पर खरान नहीं उत्रे और समझोते के तहत बाबा द्वारा दिये 4 लाग का चेक भी बाउंस हो गया और दिया गया बयाना भी जुठा निकला बाद में मालूम करने पर वीना को पता चला की बाबा की पतनी ने तो पहले से ही बाबा पर पुलिस में मामला दर्ज करवा रखा है इस पर वीना ने कारवाई आगे बढ़ाते हुए भगवाधारी बाबा प्रवीन दास के खिलाफ पुलिस में शिकायट दर्ज करवाई वीन मामले की में जब बाबा ने कुरुशेत्र नयायाले से जमानत नहीं मिली तो उच नयायाले की शरली जहां बाबा को जमानत मिल गई जमानत मिलते ही बाबा अंडरग्राउंड है मामले के जाच अधिकारी चांदी राम से जब इस बारे में बात की गई तो उन्होंने बताया कि मामले की जाच में बाबा बिल्कुल सयोग नहीं कर रहा और भगवाधारी बाबा प्रवीन दास के खिलाब धारा 406, 420, 506 IPC के तहट मामला दर्ज और जान चारी है जमानत के बाद से बाबा अंडरग्राफ जी उसने ना पहले तो मैं मतवब जो है किसी के थ्रू इनके ट्रस्ट में गई थी और इन्होंने मुझे जो है वहां माहा सचीव का पत दिया और बकैदा मेरी अपॉइंटमेंट लैटर मुझे दिया इन्होंने और बड़े-बड जिसका इन्होंने मुझे चेक दिया था चार लाग का विजब आपका पैसा लोटाओंगा तो मैं अपना चेक जो है वापिस ले लूँगा इन्होंने उसके बाद ना कोई फैक्टरी लगाई ना कोई दवाईयों की मेशीन लगाई ना कुछ और पैसा देने ले भी आना ख नहीं करने लगे तो फिर क्या पुलिस पे आपने स्कैट दी उसके बाद जो है हमने वह चेक जो था बैंक में लगा दिया तो वह बैंक में जो चेक था वह बहुंस हो गया फिर मैंने इनके खिलाफ जो है एस्पी साब को कंप्लेंट दी तो वह कंप्लेंट जो थी एस्पी सेल पूल wolves थाड़े में फैसला हुआ था, पंचयत ने फैसला किया था, तो ये कहता कि मेरो पास पैसा थो है नहीं है, मेरा जो मस्त। मस्त। मेरा मिरी गूर banana जो है । मैं इनके नाम खरवा दिता हूँ, उसमें इसने 3 महिने का टाइम ले लिया और मकान कीमत 16 लाक रुपे थी डाल ली हुई तो जिसमें इसने का कि मैं तीन मिले में पैसा वापस लोटा दूँगा अगर ना दिया तो बक्की की बक्की का पैसा दे के और मकान जो है उसकी रिजिस्ट्री ये अपने नाम करवा लेंगे तो वो ब्याना भी मेरे पास इस टाइम भी मतलोब बकैदा है और इसने जो टाइम तीया था उस टाइम पे ये जो है तैसील में नहीं पहुंचा उसकी भी तैसील में हाजरी लगी हुई है और हम इसकी वेट करते रहें और ये आया ही नहीं है तो चार लाक रपर यह जब ब्याना लिखवाया था मकान का तावेश ने रुपया हमने इसे लेना है और उसके बाद जो था इसने पैसा भी नहीं हमें दिया और ये परेशान करता रहा और धंकियां भी देता रहा मुझे लोगों को भेज भेज गे तो फिर हमने परेशान हो के इसके खिलाफ जो है कोट में केस कर दिया अब कोट में केस चर रहा ह है और इसके खिलाफ 26 अपरेल को दुबारा से भी हुई है और उसमें किस दारा में मुकदमा दरज किया गया पुलिस में 420 में 420 406 और एक और धारा है तीन चार धारा इसके खिलाफ लगी हुई है जान से मारने की धमकी भी इसने मुझे दी थी तो मतलब जो है इसका धारा इसके खिलाफ काफ़ी लगी थी और इसकी यहां इस पहलाए बैल भी नहीं हुई फिर हाई कोट यह भागता फिरह और हाई धावाब जाके इसमें अपनी जो है बेल कर वारadt की लिए तो अब कहा भी है फरा रही अब ये फरा रही है इसको कुछ 흥 पता नहीं चार रहा है पुलिस ने इसकी बहुत तलाश कि और इसका मुबाइल भी ट्रेस करने की कोशिश की लेकिन इसका कुछ पता नहीं चला है हान जी इसकी पतनी ने मतल क्षेटरा कोट में इसके खिलाफ की सी कोड में कुरुक्षेत्रा कोट में इसके खिलाफ पांच छे केस जो हैं वो डाल रखें हैं जो अब ही कोट में चाào तरह है और हां ये बहुत फरोड है और भॉट सारे अर लोग भी बताते हैं कि मतलब इसने हमारे से दोखे से जो है ऐसे ही पैसा आया था है लोगों को कहता कि मैं तुमारे घर का जो हाला आता है वो ठीक कर दूंगा तुमारे घर में पैसा आने लग जाएगा किसी से 21,000 किसी से 51,000 ऐसे ले के और ये हवानुबन करता था तो क्या इसके अपना डेरा दूरा भी अगी? के पहले यहां खेडी मारतंडा में ट्रस्ट था उस ट्रस्ट में इस लेडीज के साथ इस नोख़दी से पैसे लिये थे और उसके बाद इवाबा भरा रहा है उसके पैसे लिए ताज़ा अपडेट्स के लिए अर्थपरकास ट्रीवी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें आज़ा आज़ाँ झाल्ड़ा रहा है अर्थपरकास ट्रस्ट प्रेस करें।